में आपके साथ साक्षी सिंग किसानों के विरोत कडर गर्तंकर दिवस पर हर्याना सीएब खटर का कारकरम स्थल बदला किसानों के अंदोलन को देखते हुए ही अब हरियाना सरकार ने अपने कारक्रमों में बदलाफ किया है मुखे मंत्री मनोहर लाल खटर और अन्य कुछ मंत्रियों के कारक्रम स्थल को बदल दिया गया है अश्विन ने औसेलिया में भेदभाव पर किया खुलासा नहीं मिलती थी लिफ्ट में जाने की इजाज़त अश्विन ने कहा है सिद्नी में एक अनोखी घटना हुई इमानदारी से कहूँ तो ये अजीब था भारत और उसेडिया दोनों एक ही बायो बल में थे लेकिन जब उसेडिया इखिलाडी लिफ्ट में थे उन्होंने भारते खिलाडियों को लिफ्ट के अंदर जाने की अनुमती नहीं दी गलवान घाटी में जान गवाने वाले करनल संतोष बाबू को मिलेगा महावीर चक्र कई जवान होंगे सम्मानित अपने साथी जवानों के साथ गलवान घाटी में चीन को महुतोड जवाब देने वाले शहीद करनल संतोष बाबू को इस बार महावीर चक्र से नवाजा जाएगा बीजेपी वाले हतियार लेकर आएं तो अपने बरतनों के साथ तयार रहो ऐसा कहना है बंगाल की ममता बेनरजी का महिलाओं से अपील करते हुए पशिमंगार की मुख्यमंत्री ममता बेनरजी ने कहा है कि अगर बीजेपी हतियार और बं लेकर निकलती है तो अपने बरतनों के साथ तयार रहे मुंबई किसान रैली में पवार बोले राजोपार के पास कंगना से मिलने का वक्त किसानों से नहीं मुंबई के आज़ाद मैदान में सुमवार को हजारों की संख्या में किसान चुटे कृशी कानून के खिलाफ दिली में जारी किसानों के अंदोलन का समर्थन किया गया NCP प्रमुक शरतपवार ने भी यहां आए किसानों को संबोधित किया और केंद्र पर निशाना साधा सिक्किम में बॉडर पर जड़प में 20 चीनी सैनिक जख्मी सेना ने बताया मामली जड़प सिक्किम में नाकुला में भारत और चीन के सैनिक भिड़ गए हैं भारतिय सेना ने कहा कि यह दोनों देश की सेनाओ की बीच हुआ मामली जड़प था स्थानी इस्तर के कमांडर्स ने तुरंत इस विवात को सुलझा दिया वरुन्धवन ने शियर की हल्दी सेरेमिनी की तस्वीरें चर्चा में शट्लेस पोस लंबे समय के इंदजार और धेर सारे उत्साह के बाद अब वरुन्धवन और नताशा दलाल पति पत्नी बन चुके हैं दोनों की शादी को लेकर चल रही सभी अफवाहों को सच करते हुए एक्टर ने अपनी लेडी लफ सेर अभिवार यानिके 24 जन्वरी को शादी की और मीडिया के सामने अपनी दुलहनिया संगाए कोरोना संकट में भारत के टॉप अमीरों ने इतना कमाया कि हर गरीब को मिल सकते हैं 24,000 उपे, OXFM की रिपोर्ट के अनुसार मार्च 2020 से दिसम्मर 2020 की भी श्लोकडाउन और अन्दे परिशानियों की वजह से जहां करोडों लोग और गरीब हो गए हैं वहीं दुनिया के टॉप अमीरों की संपत्ती में करीब 3.9 ट्रिलियन अमेरिकी डॉलर का इजाफा हुआ है पती के देखे एक सपने की वजह से महिला बन गई 437 करोड रुपे की मालकिन कोरोना वाइरस महामारी की वजह से एक महिला को नौकरी से निकाल दिया गया लेकिन इसके कुछ वक्त बाद ही वो 437 करोड रुपे की मालकिन बन गई असल में कनाड़ा के टोरंटो में रहने वाली महिला ने एक लोटरी में साथ मिलियन अमेरिकी डॉलर की राशी जीत दी लेकिन महिला को लोटरी में इतनी बड़ी रकम नहीं मिली होती अगर उनके पती ने एक सपना नहीं देखा होता ट्रैक्टर रैली से पहले अमिश यहा ने बुलाई आहम बैठक, आईबी चीफ और दिल्ली पुलिस कमिशनर रहेंगे शामिर क्रिशी कानून के खिलाफ आंदोलन कर रहे किसानों को गरतन दिवस के मौके पर ट्रैक्टर रैली निकालने की इजाज़त मिल गई है इसी को लेकर दिल्ली की सुरक्षा काफी सक्त कर दी गई है किसानों को कुछ निश्चित रूट पर एंट्री की इजाज़त मिली है इस भी सोंवार को ही मुंबई में भी किसान आंदोलन का नजारा दिखेगा जहां हजारों के संख्या में किसान चुट रही है प्लेन जब तो होने से हुई पाकिस्तान की बेज़ती मजबूरी में उठाया कुछ अलग ही कदम मैलेशा में पिछले हफते पाकिस्तान का पैसेंजर प्लेन बोईंग 777 जब्त कर लिया था जिससे पाकिस्तान को काफी शर्मिंद की जहलने बड़ी थी दरसल पाकिस्तान ने वियतनामी कंपनी पेरेग्रीन एविएशन चार्ली इन लिमिटेट से लीस पर प्लेन लिये थे जिसका भुकतान ना करने की विजह से 15 जन्वरी को मेलेशा में बेंग 777 प्लेन जब्त कर लिया था फजीहत होने के बाद पाकिस्तान इंटरनेशन एरलाइन्स ने अब लीस पर लिये प्लेन की बाकी रकम अदा करने का फैस्ता किया है पाकिस्तान इंटरनेशन एरलाइन्स ने पेरेग्रीन एविएशन चार्ली लिमिटेट के साथ कोर्ट के बाहर सुलाग कर ली थे चीन टाइवान तनाव के बीच अमेरिका ने साउथ चाइना सी में उतारा यूथपोत पहले तो चीन के 12 लड़ाको विमान टाइवान के एर डिफेंस टेरिटोरी में पहुच गई है अब इसके जवाब में अमेरिका ने भी अपने लड़ाको यूथपोत का बेड़ा दक् चीन आप पहुच गई हैं प्रेमी का ने किया सुसाइट दुखी प्रेमी ने आत्महत्या से पहले वीडियो बना कर की शिकायत तिलंगाना के चितुर से एक दिल दहरा देने वाली वार्दात सामने आई है जहां एक प्रेमी कहानी का दुर्भागे पून अंत हो गया दो प पूबाई में आत्महत्या कर ली डरक्स केस में NCB ने आरिफ भुजवाला को किया गिरफतार दाउद के भाई का है करीबी NCB की ये गिरफतारी अंडरवर्ड डॉन दाउद इब्राहीम के लिए द्रक्स धंदे को बड़ा चटका है दरसल आरिफ भुजवाला दाउद इब बाप नेहीं अपनी दो यूवा बेटियों को जान ले ली ये घटना चितुर जिले के मदना पल्ले कस्बे में रविवार रात को हुई मुंबई में रेप के लिए चार्ज शेटेड था शक्स DNA टेस्ट के अधार पर मिली जमानत मुंबई में स्पेशल चाइड स्कूल में साथवी कक्षा में पढ़ने वाली मूख और बधिल लड़की ने 23 जुलाई 2019 को पेट में दर्द की शिकायत की उस वक्त की वो स्कूल में ही थी लड़की के घरवाले उसे अस्पतार ले गए महापता चला की वो प्रेगनेंट है पेडित महिलाएं दोसा के सूर्य मंदिर के पीछे के इलाके की रहने वाली हैं इन महिलाओं के साथ थाना के बंद में एक धाबा चलाने वाले विश्नु गूर्जर ने रेप किया है दरसल आरोपी विश्नु गूर्जर एक महिला के साथ पिछले एक साल से दुशकर्म के वारदात को अंजाम दे रहा था दिल्ली में Google में काम करने वाली महिला ने आत्मा हत्या की या दहेज के लिए मार दी गई पहेली बनी हुई है अभी तक ये मौत मृतिका के वहाई का आरोप है कि दहेज के लिए सस्राल वालों ने उसकी बेहन स्वाती शर्मा की हत्या कर दी ह पुलिस का कहना है कि स्वाती ने घर में खुदकुशी की थी उतरप्रदेश में साइबर अपराधियों पर लगे की लगाम नौईडा पुलिस ने किया माइक्रोसॉफ्ट संकरार नौईडा के पुलिस कमिशनर आलोग सिंग और माइक्रोसेफ्ट इंडिया प्राइवेट पुलिस के अधिकारियों ने MOU पर दस्थखत किये MOU पर अस्ताक्षर के साथ ही नौईडा पुलिस दुनिया के उन चुनिंदा पुलिस सिस्टम में शामिल हो गई है जहां साइबर क्राइम से लड़ने के लिए आधुनिक और सक्षम तक्नीकों का इस्तमाल किया जाता है से ट्रेक्टर रैली की इजाज़त है इन तीन बौडरों पर बैरिकेट हटाए जाएंगे कुछ शर्तों के साथ ये इजाज़त दीट गई है मैस विलहाल के लिए इतना ही वाकी की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहेगे लोकल लोकल यूस